जय हिंद साथियों। साथियों, बात करते हैं Army Result 2020 के अंदर जो सेना भर्ती रैलियाँ हुई थी दोस्तों, उनका एग्ज़ाम था 1 November 2020 को। जीडी, ट्रेडमैन, टेक्निकल और क्लर्क के पदों पर जो सेना भर्ती रैलियों का जो पेपर हुआ था, उन सभी का रिजल्ट जारी हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों देखते हैं 1 November को जो सेना भर्ती रैलियों का जो पेपर हुआ था, उन सभी का रिजल्ट जारी हुआ है, उसका रिजल्ट। और दोस्तों, और 2021 में होने वाले नई सेना भर्ती रैलियों के बारे में भी अधिक जानकारी देंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप वीडियो अंत तक जरूर देखना और हमारे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो पास में बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस कर लेना दोस्तों। तो दोस्तों देखते हैं सबसे पहले Army Result 2021 बीस के अंदर होने वाली सेना भर्ती रैलियों का जो एग्ज़ाम 1 November को था, उनका रिजल्ट जारी हुआ है दोस्तों, उसके बारे में जानकारी। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं डोगरा रेजिमेंट सेंटर है फरीदाबाद के लिए जो सेना भर्ती रैली है जीडी के लिए, उसका रिजल्ट जारी हुआ दोस्तों। दोस्तों इसमें देखते हैं आप सबसे पहले जो जीडी है उनका रोल नंबर दिया गया है दोस्तों, उसका सभी जो जानकारी दी गई है दोस्तों, जो 1528 है, 1009 है, 1014 है। दोस्तों सीनियरिटी वाइज रोल नंबर नहीं होकर ऊक चूक हो सकते हैं, पर तो अपना रोल नंबर आप आसानी से देख सकोगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो सभी सेना भर्ती रैलियों का रिजल्ट आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये सील एंड साइन सभी दिखाए गए हैं। तो दोस्तों ये केवल डोगरा रेजिमेंट सेंटर है जो फरीदाबाद के लिए सेना भर्ती रैली का रिजल्ट जारी हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों अब देखते हैं अल्मोड़ा जो एआरओ है वहाँ से जीडी के लिए जो रिजल्ट जारी हुआ है दोस्तों, उसके रोल नंबर सहित दोस्तों ये लखनऊ, अल्मोड़ा सभी जो सेना भर्ती रैलियाँ थी उन एआरओ से जो रिजल्ट जारी हो चुका है दोस्तों। अपना रोल नंबर आप आसानी से देख सकते हो। यदि आपको रोल नंबर नहीं पता है दोस्तों, इस पीडीएफ में नहीं मिला है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए, आप बताएंगे आपको रोल नंबर कौन से एआरओ से आप हो, वो लिख कर हमें सेंड कर सकते हो, हम बता देंगे आपको रिजल्ट जारी हुआ है, उसमें नंबर आया है या नहीं दोस्तों। तो दोस्तों यह था अल्मोड़ा से जो रिजल्ट निकल कर आया है उसके बारे में जानकारी। अब बात करते हैं दोस्तों पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ से जो जीडी के लिए जो एग्ज़ाम हुआ था उन सभी युवाओं का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हो अपना रोल नंबर सीनियरिटी वाइज है या नहीं, परंतु दोस्तों ऊपर नीचे हो सकता है रोल नंबर, तो आप आसानी से अपना रोल नंबर देख लीजिए। यदि आपको नहीं मिलता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप अपना रोल नंबर और आरओ का नाम लिखकर सेंड कर सकते हो दोस्तों।
तो दोस्तों ये सभी है जो पिथौरागढ़ के युवा है, उन जो ए आर ओ से सेंटर से एग्ज़ाम दिया था, उन सभी का रिज़ल्ट है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों लखनऊ से। लखनऊ से जो भी युवा है ए आर ओ से जो एग्ज़ाम दिया था, उन सभी का जीडी से रिज़ल्ट आ चुका है दोस्तों। अपना रिज़ल्ट आप आसानी से देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों यदि आपको अपना रोल नंबर नहीं मिलता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपना रोल नंबर और ए आर ओ का नाम लिखकर सेंड कर सकते हो। हम बताएँगे आपका रिज़ल्ट में आपका भारतीय सेना भर्ती में में सिलेक्शन हुआ है या नहीं दोस्तों, उसके बारे में जानकारी। तो दोस्तों ये सभी रोल नंबर है वो जीडी के हैं दोस्तों, जो लखनऊ से युवा सेना भर्ती में गए थे उन सभी का एआरओ से जो रिज़ल्ट आ चुका है दोस्तों। दोस्तों अपना रोल नंबर आसानी से देख सकते हो। दोस्तों ये सभी पीडीएफ फाइलें आपको भारतीय सेना भर्ती रैली की ऑफिशियल वेबसाइट है join Indian army dot N I C पर मिल जाएगी दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों दसवीं पास है लखनऊ से ट्रेडमैन के लिए वैकेंसी थी, उसमें दोस्तों सिलेक्शन हुआ है युवाओं के, उनके रोल नंबर दिखाए गए हैं दोस्तों। दोस्तों आठवीं पास से भी जो वैकेंसी थी उन्हीं का जो रिजल्ट जारी हो चुका है दोस्तों। दोस्तों शोल्डर टेक्निकल के लिए भी लखनऊ से जो वैकेंसी थी उसका भी रिजल्ट जारी हो चुका है। आप अपना रोल नंबर आसानी से देख सकते हो। तो दोस्तों शोल्डर टेक्निकल के लिए वैकेंसी थी, उसी के लिए जो सेना भर्ती रैली का रिजल्ट लखनऊ से जारी हो चुका है दोस्तों। अपना रोल नंबर आप आसानी से देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों यदि आपको रोल नंबर नहीं मिलता है तो अपना ए आर ओ का नाम लिखकर और अपना रोल नंबर सेंड कर सकते हो दोस्तों हमें। दोस्तों अब बात करते हैं जोरहाट से, जो सेना भर्ती रैली का जो एग्ज़ाम था 1 नवंबर 2020 को हुआ था सोल्डर जीडी से, उनका रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। अपना रोल नंबर आप आसानी से देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों सिलीचार से भी जो सेना भर्ती रैली थी ए आर ओ से, वहाँ पे जो 1 नवंबर को जो एग्ज़ाम हुआ था उन सभी का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। दोस्तों अपना रोल नंबर देख सकते हो और 19 नवंबर को एक बज के ग्यारह मिनट पर ये रिजल्ट जारी हुआ है दोस्तों। दोस्तों जोरहाट सिलीचार से जो सेना भर्ती रैली का जो टेक्निकल के पदों पर, ट्रेडमैन के पदों पर वैकेंसी थी, उन सभी का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। अपना रोल नंबर आप आसानी से देख सकते हो, वैकेंसी कितनी है, किन पदों पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है दोस्तों। जीडी के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है और दोस्तों ट्रेडमैन के लिए सबसे कम वैकेंसी, टेक्निकल के लिए भी वैकेंसी सबसे ज़्यादा नहीं आती है दोस्तों।
तो दोस्तों और भी अधिक जानकारी चाहिए तो आप आर आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों अपने वीडियो अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अंत तक ज़रूर देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।